दोस्तों नमस्कार, आप सबों का स्वागत है आज की इस शानदार वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा SSC GD constable का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या है। अभी जो करंटली जो वैकेंसी निकला है SSC GD का, जिसमें बहुत साथी हमारे अप्लाई कर चुके हैं तो और कर भी रहे हैं, तो SSC GD का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। ये कट ऑफ जो है आ, मैंने बहुत एनालाइज करके आ, कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बताने का। पहले तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सीट्स कितनी है। इसके पहले बता दूँ कि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को झटपट झटपट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए आज हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि जो एक SSC GD है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। तो चलिए हम लोग पहले पोस्ट देख लेते हैं। देखिए पोस्ट देख लेते हैं, सीट्स देख लेते हैं। देखिए बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ जो है उसका सीट जो है छः हज़ार एक सौ चौहत्तर, बीएसएफ का है छः हज़ार एक सौ चौहत्तर। सीआईएसएफ की बात करें तो सीआईएसएफ जो है ग्यारह हज़ार पच्चीस, यानी सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है वो सीआईएसएफ में है। और सीआईएसएफ में हमारे बहुत साथी जो है ना <clears throat> वो कोशिश करते हैं कि हमारी जॉब जो है वो सीआईएसएफ में लगे, यानी हमारा कटअप जो है वो सी आई सीआईएसएफ के अंतर्गत आ जाए तो वो बहुत अच्छी मानी जाती है। वहीं पे बात करें सीआरपीएफ, तो सीआरपीएफ जो है तीन हज़ार तीन सौ सैंतीस वैकेंसी है, तीन हज़ार तीन सौ सैंतीस सीट है। एसएसबी एसएसबी का है छः सौ पैंतीस। आईटीबीपी की बात करें, इंडियन तिब्बत बॉर्डर जो पुलिस होती है उसकी, वो तीन हज़ार एक सौ नवासी। असम राइफल की बात कर लेते हैं तो असम राइफल में चौदह सौ नब्बे है। एसएसएफ की बात कर लेते हैं तो दो सौ छियानवे। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि किस पोस्ट में कितनी सीटें हैं। आपने अप्लाई किया तो सारी सीटों को देख करके अप्लाई किया, मुझे लगता है किसी तरह का गड़बड़ी नहीं हुई होगी, क्योंकि बहुत आसानी से आपने तो सारी सीटों को आपने देख लिया, आपने सीट का एनालाइज करके भरे होंगे और आप प्रेफरेंस भी दिए होंगे भाई आपको किस में जाना है। तो ये सारी चीज़ें आपने करी होगी, अच्छे ढंग से करी होगी, सीट्स के पोस्ट के अनुसार से सीट्स जो है उसको एनालाइज करके आपने अप्लाई किया होगा। तो जिसके लिए भी अप्लाई किया होगा आपका कटअप यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड कटअप है वो नई वैकेंसी के लिए वो वो मैं बता दूँ। देखो सबसे पहले ये भी जान लो कि आपके जो टोटल नंबर होंगे <clears throat> वो रीजनिंग चालीस, जीके चालीस, मैथ चालीस, इंग्लिश चालीस, यानी टोटल जो है वह एक सौ साठ, एक सौ साठ के होंगे, एक सौ साठ क्वेश्चन होंगे, एक सौ साठ सॉरी एक सौ साठ नंबर के होंगे, बीस बीस क्वेश्चन सब में रहेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे योग्यता रखी गई टेंथ पास, इसका मतलब ये हो गया कि इस वैकेंसी में जो कैंडिडेट अप्लाई करेंगे वो काफ़ी ज़्यादा संख्या में करेंगे। हमारे जितने भी साथी हैं जो टेंथ पास हैं वो सोचते हैं कि नहीं भाई, जिनकी हाइट है या जो ये सब योग्यताएं पूरा कर रहे हैं जो इसके अंतर्गत है SSC GD के, तो वो सोचते हैं कि भाई क्यों ना हम SSC GD के शानदार नौकरी में अपना पहले ही सेटल हो जाएं। तो फॉर्म भरने की, फॉर्म गिरने की संख्या संभावना है कि बहुत ज़्यादा फॉर्म गिरेगी, चूँकि अनुपात में सीट भी है, सीट भी अनुपात में है, तो एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। तो दिल थाम के बैठिए, मैं आपको कैटेगरी वाइज और सीट वाइज आपको ये पोस्ट वाइज आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताता हूँ। चलिए बीएसएफ की बात कर लेते हैं। बीएसएफ की बात करें तो तो देख लीजिए, मैंने पोस्ट वाइज जो है, कैटेगरी वाइज और पोस्ट वाइज जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको देने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले बीएसएफ की बात कर लेते हैं तो यूआर जो है वो 73 जाने का संभावना है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा इससे कम 66, ठीक है, 66 ईडब्ल्यूएस, यूआर जो है 73। वहीं पे बात कर लेते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी जो है वो 68, <clears throat> मतलब ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का कट ऑफ जो है वो लगभग लगभग इक्वल होगा। <clears throat> यहाँ ध्यान देंगे कि एक दो क्वेश्चन प्लस माइनस की बात आप कर सकते हैं यहाँ पे। <clears throat> चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, एससी की बात कर लेते हैं तो एससी जो है वो 64 जाने की संभावना है, 64 इसका कट ऑफ जाएगा। और यहाँ पे एसटी 58, ठीक है, 58 और यहाँ पे एससी 64। तो बी तो यहाँ पे आपने देखा कि <clears throat> बीएसएफ का जो है मैंने कैटेगरी वाइज जो है कट ऑफ कितना जाएगा ये मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है। तो बीएसएफ यूआर देख लेते हैं, अनरिजर्व यानी जनरल 73, ईडब्ल्यूएस 66, ओबीसी 68, एससी 64 एंड एसटी 58। वहीं पे सीआईएसएफ की बात करें तो सीआईएसएफ देखो, सीआईएसएफ का कट ऑफ थोड़े ज़्यादा जाने की संभावना रहती है, क्योंकि ज़्यादा बच्चों के प्रेफरेंस जो है वो सीआईएसएफ है और वो कोशिश भी करते हैं कि सीआईएसएफ में उनकी जॉब लग जाए। तो यूआर की बात कर लेते हैं तो 85, वहीं पे ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते तो 80 ईडब्ल्यूएस का जाने का संभावना है। और वहीं पे ओबीसी की बात करें तो 78। देखो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी ये कटअप लगभग लगभग बराबर रहेगा, एक दो का अंतर हो सकता है। एससी की बात कर लेते तो 72, थोड़ा सा कम इससे, और एसटी की बात करते तो 65, ये इसका कटअप रहेगा, ठीक है। सीआईएसएफ का जनरल 85, ईडब्ल्यूएस 80, ओबीसी 78, एससी 72 एंड एससी 65, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं सीआरपीएफ। सीआरपीएफ जो है उसका कटअप जो है यूआर 73, ईडब्ल्यूएस 68, OBC 69, SC 65 and ST 62, around 60 के आसपास ही रहेगा, 61, 62, मैं 62 दिया हूँ यहाँ पे। तो C R C R P F 73, unreserved, E W S 68, O B C 69, S C 65 and S T 62, ये कटअप जाने का संभावना है यहाँ पे। एसएसबी की बात कर लेते हैं तो एसएसबी का कटअप भी थोड़ा ठीक रहता है, तो एसएसबी का यहाँ पे 82 और ईडब्ल्यूएस का देख लेते हैं 77, ओबीसी की बात कर लेते हैं तो 79 और एससी की बात करें तो 68 और एसटी की बात कर लेते तो 62। ये इसका कटऑफ की संभावना है एसएसबी की। वहीं <clears throat> बात कर लेते हैं अब आईटीबीपी की। आईटीबीपी जो है, आईटीबीपी का आएगा UR 70, EWS 66, OBC 65, SC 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 आएगा आपका 62 एंड एसटी आएगा आपका 58। ये आपका आईटीबीपी की हमने बात करी, तो आईटीबीपी का भी कटअप आपको दे दिया। असम राइफल की बात कर लेते तो असम राइफल का 75 जाएगा, यूआर जनरल 73 जाएगा, ईडब्ल्यूएस और 71 जाएगा आपका ओबीसी और 68 जाएगा आपका एससी और 62 जाएगा आपका एसटी। ये जनरल कट ऑफ हमने बताया। ये देखिए ओवरऑल ओवरऑल स्टेट जितने भी स्टेट्स हैं सबका ओवरऑल कट ऑफ मैं आपको दे रहा हूँ। ओवरऑल कट ऑफ इससे ज़्यादा नहीं जाने की संभावना है। एसएसएफ की बात करें तो यहाँ पे 84 यूआर, 81 ईडब्ल्यूएस, ओबीसी जो है वो 80 और एससी जो है वो 74 और एसटी जो है वो 70 या 68, 69, 70, बस यही रह सकता। देखो ओवरऑल कटअप हमने आ, हर एक स्टेट का ओवरऑल कटअप बताया कि इससे ज़्यादा ज़्यादा कटअप आपका नहीं जा जाने की संभावना है। तो SSC GD expected cut off 2024 को हमने डिस्प्ले किया बोर्ड पे। आप इसको स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। मैंने आपको इधर सीट भी बताया, इसका सीट इतना है और सीट के अनुसार हर एक कैटेगरी का जो कटअप है वो कितना गया जाएगा, ये एक्सपेक्टेड कटअप हमने यहाँ पे रखी आप लोगों को। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो अपने दोस्तों को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को झटपट सब्सक्राइब कर लीजिए।
आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पे अपडेट आपको मिलती रहती है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. नए वीडियो का वेट करें, तब तक के लिए धन्यवाद।